तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से सऊदी अरब में मोटर बाइक यानी कि motorcycle का Drivinglicence बनवा सकते हैं ईज़िली। तो मैंने अपने एक पिछले वीडियो में बताया था और वो जो मैंने प्रोसेस बताया था वो पुराना प्रोसेस है। अभी प्रोसेस जो है वो नया हो गया यानी अपडेट हो चुका है। तो पुराना प्रोसेस आपको भूल जाना है, वो अब काम नहीं करेगा। आपको नए प्रोसेस के ज़रिए अपना Drivinglicence बनवाना है। तो इसमें क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और कितनी फ़ीस लगेगी और किस तरह आप बनवा सकते हैं, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मोटर बाइक Drivinglicence बनवाने के लिए आपको सबसे पहले appointment लेना होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ किस तरह से appointment लेना है। तो मोटर बाइक का appointment लेने के लिए आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और इसी में आपको absher account खोलना है। तो यहाँ पे जैसे मैं टाइप कर देता हूँ यहाँ पे absher, उसके बाद लॉगिन। आपको कहीं और से लॉगिन नहीं होना है, absher account अपने क्रोम ब्राउज़र में ही खोलना है। उसके बाद यहाँ पे अपना आईडी डाल लेना। आईडी डालने के बाद आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, उसे लॉगिन कर लेना है यहाँ पर ओटीपी डालकर। उसके बाद मैं लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना absher पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ नीचे आना है आपको, यहाँ पे अपॉइंटमेंट्स लिखा हुआ है, यहाँ पे मोर पर क्लिक करना है। उसके बाद ट्रैफिक में जाना है। ट्रैफिक में जाने के बाद यहाँ प्रोसीड टू सर्विस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ बुक न्यू appointment पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपको स्क्रॉल करना है ऊपर। तो यहाँ पे देखिए तीन लाइनें हैं जो अरबी में लिखी हुई हैं। यहाँ अपडेट नहीं किया गया है, इसको अरबी में ही लिखा गया है। तो आपको क्या कर लेना है, यहाँ से क्रोम से अपना ट्रांसलेटर ओपन कर लेना है। तो मैंने ट्रांसलेट कर लिया। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है issuing a driving licence motorcycle. तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे रीजन सिलेक्ट करना है, आप किस जगह रहते हैं। तो मैं रियाद सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे मदरसा भी अरबी में दिखा रहा है, तो आपको दोबारा से अपना ट्रांसलेटर ऑन कर लेना है। और अगर आपको नहीं पता है कि ट्रांसलेटर किस तरह ऑन करना है तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो उसे जाकर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए दो ही स्कूल है जो Drivinglicence बनाने के लिए सिलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ अलसुलई है, उसके बाद दल्ला specialist driving school in Riyadh है। तो मैं अलसुलई वाला सिलेक्ट करता हूँ, ये मेरे नज़दीक में है। उसके बाद सिलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए अभी appointment नहीं मिल रहा है Drivinglicence के लिए, जो कि मोटर बाइक का है। तो जब भी ये खाली होगा यानी कि appointment फुल है, जब ये फ्री हो जाएगा तो यहाँ पे आपको appointment मिलने लग जाएगा। तो इसी तरह से आपको appointment ले लेना है। और उसके आगे का प्रोसीजर क्या होगा अगर आपको नहीं पता है तो जो मैंने फोर व्हीलर के लिए प्रोसीजर बताया है Drivinglicence का appointment किस तरह से सिलेक्ट करना है, किस तरह से उसे कंफर्म करना है, क्या आगे का प्रोसेस होगा, तो आप उसे जाकर देख लीजिए। सेम प्रोसेस वही होगा। और जो डॉक्यूमेंट आपको ले जाना है वो कोई और डॉक्यूमेंट नहीं लेना है, आपको इकामा का अपना ज़ीरोक्स ले लेना है। उसके बाद आपको फ़ीस जमा कर लेना है Drivinglicence का, जिसका आपको फ़ीस जमा करने के बाद जब कंफर्मेशन मैसेज आता है उसको आपको स्क्रीनशॉट लेकर उसे आपको प्रिंट करवा लेना है, वो अपने साथ ले लेना है बस, और कुछ नहीं लेना है। इकामा और प्रिंट और उसके साथ जो आप appointment लेंगे उसका एक प्रिंट निकलवा लेना है। तीन डॉक्यूमेंट लेकर आपको चले जाना है जब जिस डेट को आपने appointment लिया हुआ था। इसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट आपका नहीं लगेगा। बाकी सब जो पुराना मेथड था, पुराना तरीका था, पुलिस वेरिफिकेशन या फिर पेरेंट और पेरेंट लेटर या फिर और जो भी पहले का पुराना प्रोसेस था वो सब अपडेट हो गया है। absher के थ्रू आपका पूरा बैकग्राउंड चेकअप ऑलरेडी हो चुका है। तो अगर आप कोई भी appointment लेते हैं तो इजीली यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो इसी तरह से आपको appointment ले लेना है। और motorcycle licence का जो फ़ीस है, एनुअल फ़ीस यानी कि एक साल का फ़ीस बीस रियाल है, ट्वेंटी रियाल, और ये एक साथ दस साल का ही बनता है। यानी कि अगर आप motorcycle का Drivinglicence बनवाने जाएंगे तो आपको दस साल का सीधे बनवाना पड़ेगा, जिसका कॉस्ट होगा दो सौ रियाल। तो दो सौ रियाल आपका motorcycle का Drivinglicence का फ़ीस हो जाएगा, जो कि दस साल का होगा। और अगर आप motorcycle driving licence का फ़ीस जमा करना चाहते हैं, आपको नहीं पता है किस तरह जमा करें, तो मैंने एक वीडियो पहले से बनाया हुआ है, तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और अगर आप फोर व्हीलर यानी कि private driving licence बनवाना चाहते हैं, उसका क्या प्रोसेस होगा, तो मैंने एक वीडियो में कंप्लीट बताया हुआ है। और उससे रिलेटेड अगर आपको appointment लेना है फोर व्हीलर यानी कि private driving licence के लिए, तो उसका भी प्रोसेस मैंने अपने एक वीडियो में बताया, तो उसे जाकर देख सकते हैं। और इन सारे वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, तो आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं इजीली। तो उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।